भाकी माने तो अगले कुछ दिनों तक गिलगित, बाल्टिस्तान, मुजफराबाद, लद्डाक, जम्मू कश्मीर, हिमाचल प्रदेश और उत्राखेंड के पहाडों पर बर्फ बारी के साथ बारिश के आसार हैं। इस बीच पश्चिमी, विशोब, उत्री पाकस्तान और इससे सटे इलाकों से आगे बढ़ने के संभावना के बीच अगले तीन से चार दिनों में मौसम के मिजाज में बदलाओ देखने को मिल सकता है। वहीं पहाडी LIKEो से चौल रही बरफीली हवाओं का असर मैदानी इलाकों पर साफ दिख रहा है। मैदानी इलाकों में तेजी से दिन और रात के पापान में गिरावट दर्श की जा रही है। दिली अंसियार में ठंड का असर धीरे-दीरे दिखने लगा है। हलाकि अभी भी ठंड उतनी नहीं है जितनी दिसंबर के महीने में आमतोर पर होती है मौसा विभाग के मुताबिक दिल्ली वालों को अभी कड़कडाती ठंड के लिए इंतिजार करना होगा इस बीच मैदान इलाकों में सुभा शाम को धुंद पढ़ने और पहाडों में सुभा पाला पढ़ने के संभावना है कई जगाहों पर तो अभी से कोहरे की मार भी पढ़ने लगी है सुभा के समय कई राकों में कोहरे की वजह से वीजिबलीटी काफी कम हो जाती है जुसे यातायात काफी प्रभावित हो रहा है कोहरे की सबसे ज्यादा मार लंबी दूरी की ट्रेनों पर भी पड़ रही है कोरे के वजह से ट्रेने लेट हो रही है इसे यात्रियों को काफी दिक्कतों का सामना करना पड़ रहा है उतर भारत में जहां लगतार ठंड बढ़ रही है तो वहीं दूसरी तरफ दक्षिन भारत के राज्यों में आज भी बारिश का पुर्वानुमान है दरसल बंगाल की खाड़ी के उपर बना कम दबाव का शेत्र अब गहरे दबाव में बदल गया है और आज चक्रवाती तूफान मेंडूस में बदलने की संभावना है मौसम विभा की माने तो करनाटक, तमिलाडू, केरल, अंटमान और निकोबार जोएसे दक्षिनी राज्यों में अगले कुछ दिनों तक हलकी से भारी बारिश होने की संभावना है वहीं 11 दिसंबर के बीच पश्चिमी विशोप की वजह से गिलगित, बाल्टिस्तान, मुजफराबाद, लद्दाक, जमु कश्मीर, हिमाचल प्रदेश में हलकी से मध्यम बारिश और बर्फबारी हो सकती है वहीं ता मिलाडू, आंधर प्रदेश, अंडमान और निकोबार दियूप सम्हू समेथ कई लाकों में हलकी बारिश होने के आसार है फिलहार इस खबर में इतना ही देश और दुनिया के तमाम खबरों के लिए आप बने रहिए One India हिंदी के साथ